आपको बता दे योगी आधितनाथ ने सीधा निशाना असुदुदीन ओवैसी पर साधा है और कहा है कि ऐसे लोगों से बच कर रहना चाहिए ये बात मुख्य मंत्री योगी आधितनाथ की तरफ से ओवैसी रजिका मोहौल बिगार रहे है आपको बता दे ओवैसी ने हाली में बयान दिया था कि C.A.N.R.C. के मुद्धे पर भी वो इसको पीछे लेना चाहिए नहीं तो इस पर भी वो धरनाथ देंगे प्रदर्शन करेंगे जिसको लेकर C.A.N.R.C. जब आज कानपुर में मौजूदे तो कहा कि मौहल बिगारने वालों से उनको ने पठना आता है उनको ने पठना जानते हैं उन्होंने साथी साथ ये भी कहा कि कुछ लोग मौहल बिगारना चाहते हैं सीधे तोर पार निशाने पर ओवैसी को लिया मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने और ये कहा कि जो लोग भी मौहल बिगारना चाहते हैं उनसे निपटना हम बखू भी जानते हैं बीजेपी जास्ट रुधम किधर्म के लिए समर्पित पार्टी है हम विकास के कामों पर आगे बढ़ रहे हैं लेकिन योगी आधितिनाथ ने इस बात का जिक्रिव भी किया कि असदीर उवेती जैसे लोग महल विकारने की कोशिश करना चाहते हैं जिसने पटना हमें आता है कि भूत जीता तो चुनाओ जीता क्या भूत जीता तो भूत जीता तो क्या आप सभी लोग तयार हैं राश्टियर जगजी के सामने बोलना हैं आप और गंगा का तो ठोटी छेत्र भी है एक बहुत बड़े संकव के साथ जुड़ रहे हैं इसलिए भाईों बेलों मैं आप सब का आप इत्वी उत्सा के साथ यहां पर आए हैं राश्टियर जगजी को सुनने के लिए आए हैं आप सब का भी मैं बनंदन करता हूँ राश्टियर जगजी को सब करता हूँ राश्टियर जगजी को सब करता हूँ